करनाल केन आज मंडी में आर्ष से गेहूं की सरकारी खरीद की शुरुआत हो चुकी है लेकिन मौसम के बिगले मिजास के कारण अभी मंडियों में गेहूं की आवक नहीं हो पा रही है बरसात की वजह से आशंका जताई जा रही है कि गेहूं की कटाई में करीब एक हफता और लगेगा यानि कि इंतिजार करना पड़ेगा ऐसे में एक का दुक का किसान ही अपनी गेहूं की फसल लेकर मंडी पहुंच रहे हैं लेकिन फसल में नमी की मात्रा अधिक होने के कारण फसल बेचना अभी मुश्किल है गेहूं सीजन को लेकर मार्केटिंग बोर्ट के अधिकारियों ने तमाम प्रबंध किये घरणडा नाजमंडी में फसल अफशेशों के ढेर लगे होने साफ सफाई को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं जिस से बरसाथ की संभावना जताई जा रही है कि अगर बरसाथ हुआ तो फिर गेहूं के रखने की विवस्था भी यहां पर पुखता तरीके से नहीं की गई तो प्रदेश की में